प्रणाम। काफी लोग मुझे ये प्रश्न पूछते हैं कि रंगोली हम क्यों बनाते हैं या हमारे हिंदू धर्म में रंगोली का इतना महत्व क्यों है। हर शुभ अवसर पे हमारे घर में अगर दीपावली है, नवरात्रि है, या फिर होम हवन है, या फिर कोई यज्ञ है, जैसे नवचंडी यज्ञ है या फिर गणेश याग कर रहे हैं, कोई भी यज्ञ हो या फिर बड़ी पूजा भी क्यों ना हो, तो घर में रंगोली जरूर बनाई जाती है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब पंडित हमारे घर में आते हैं और जब पूजा का सब सामान लेके आते हैं तो उसमें रंगोली भी होती है। जब वे पूरा पूजा लगाने की शुरुआत करते हैं तो उसमें रंगोली जरूर बनाते हैं। बहुत सुंदर तरीके से वे रंगोली बनाते हमने उन्हें देखा है। रंगोली तो हमारे हिंदू धर्म में सबसे पहले ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण की जो धर्मपत्नी थी रुक्मिणी, उन्होंने ये रंगोली की शुरुआत की। वैसे तो काफी कई सारी कहानियां हैं कि पहले किसने रंगोली बनाई ये वो, लेकिन जहां तक मुझे पता है या मैंने पढ़ा हुआ है ये कि भगवान कृष्ण, उन्हें बहुत ही रंगोली पसंद थी, इसीलिए उनकी धर्मपत्नी रुक्मिणी उनके महल में रंगोलियां बनाया करती थी। रंगोली तो हर किस्म की देखने को मिलती है। कुछ लोग फूलों की बनाते हैं, कुछ लोग रंगों की बनाते हैं, कुछ लोग आटे में से भी बनाते हैं। आजकल तो हर एक अलग-अलग तरीके से लोग बहुत सुंदर सी रंगोली अपने आंगन में बनाते देखने को मिलती है। वैसे तो रंगोली हर आकार में बनती है, फिर वो गोल हो, त्रिकोणी हो या फिर चौरस में बनाई जाती है। कुछ लोग अष्टकोण में बनाते हैं, कुछ लोग षटकोण में बनाते हैं, अष्टदल में बनाते हैं। ऐसे कई सारे आकार में रंगोली बनाई जाती है। तो रंगोली का सिर्फ धार्मिक महत्व है ऐसा नहीं है, तो उसके पीछे वैज्ञानिक कारण भी जुड़ा हुआ है। पहले के जमाने में रंगोली बनती थी, यानी उसके पीछे कुछ ना कुछ शास्त्र तो रहा होगा। तो उसके पीछे का शास्त्र क्या है? धार्मिक तौर पे तो हमें पता है कि जब हम रंगोली बनाते हैं हमारे आंगन में या फिर घर के अंदर या तो फिर मंदिर के बाहर, तो काफी प्रसन्नता फैलती है, काफी सकारात्मक ऊर्जा जुड़ जाती है। ये हमारे एक धार्मिक कारण बन जाता है। लेकिन वैज्ञानिक कारण क्या है? तो ऐसी कई सारी रिसर्च हुई है कि हिंदू धर्म में जब महिलाएं रंगोली बनाती हैं तो उनके शरीर में कौन से बदलाव आते हैं।
फिर मानसिक तौर पे हो या फिर शारीरिक तौर पे महिलाएं क्या महसूस करती हैं, इसके ऊपर बहुत सुंदर से रिसर्च की गई है। तो वैज्ञानिक कारण यही है कि जब हम रंगोली बनाते हैं तो आप सभी को पता है कि हम ज्यादा से ज्यादा दो उंगली का इस्तेमाल करते हैं, यानी हमारे अंगूठे का और जो पहली हमारी उंगली है उस दोनों उंगलियों का हम बहुत अच्छे से इस्तेमाल करते हैं। जब हम रंगोली बनाने की शुरुआत करते हैं तो रंगोली बहुत सारे आकृति में बनाते हैं, कभी गोल होती है या तो फिर कभी-कभी बिंदुओं वाली। महाराष्ट्र में अगर आप देखेंगे तो महाराष्ट्रियन महिलाएं जो है वो बहुत ही सुंदर तरीके से बिंदुओं के ऊपर आकृति बना के रंगोली बनाते हैं। तो वो बिंदु भी एक समान होने चाहिए, एक लकीर में होने चाहिए, आकृतियों में होने चाहिए। तो वो जो हमारा दृष्टिकोण रहता है कि एक बिंदु दूसरे बिंदु के नीचे प्रॉपर तरीके से आए, तो उससे होता यह है कि हमारी जो मस्तिष्क की रेशाएं हैं या कोशिकाएं हैं या तो फिर हमारा मस्तिष्क, वो बहुत ही अच्छे से इस कार्य में जुड़ जाता है। यानी उससे होता यह है कि हमारे मस्तिष्क को ज्यादा ऊर्जा मिलती है, ज्यादा से ज्यादा हम ध्यान केंद्रित कर पाते हैं रंगोली बनाने में। तो जो महिलाएं रोज रंगोली बनाती है, काफी लोगों को मैंने देखा है महिलाएं, या फिर ऐसा मैं कह सकती हूँ कि मेरी जो माँ है वो हमेशा उसका स्नान होने के बाद अपने घर के बाहर रंगोली बनाती है। फिर रंगोली में स्वस्तिक बनाएगी, कभी कमल के फूल बनाएगी, कभी गौ माता के चरणों वाली आकृति की रंगोली बनाएगी। बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की रंगोली मैंने अपनी माँ को बनाते हुए देखा है। तो उसमें मैंने देखा है कि वो हमेशा एकाग्रता से रंगोली बनाती है। तो रंगोली बनाते समय हम हमारा ध्यान केंद्रित करते हैं, इससे होता है कि हमारी एकाग्रता बढ़ती है। दूसरा इसका कारण है कि जब हम दोनों उंगली से यानी अंगूठे से और ये जो पहली उंगली है उससे जब रेशाएं बनाते हैं तो उसके बीच जो रंगोली होती है वो काफी कभी-कभी मोटी रंगोली होती है, तो उससे दोनों उंगलियां मसली जाती है ताकि वो अच्छे से आकृति बना सके हम। तो उससे ज्ञान मुद्रा बनती है, जिससे हमारे शरीर में जो भी रक्त का दाब रहता है, यानी कभी-कभी कुछ लोगों को बीपी की तकलीफ रहती है, तो जो बीपी के पेशेंट है या शुगर के पेशेंट है, ऐसी महिलाएं अगर रंगोली बनाती है तो उससे वो नियंत्रण में रहता है, क्योंकि हम बहुत दिल से रंगोली बनाते हैं। तो जब दिल की बात आती है तो हम बहुत ही अच्छी तरह से, यानी हमारा अनाहत चक्र को लेके जब हम हमारी रंगोली बनाते हैं तो काफी प्यार से, प्रेम से, इससे होता है कि जो घर की महिलाएं हैं उनमें प्रेम निर्माण होता है। यानी वे घर में किसी और व्यक्ति के साथ जब बात करेंगे तो काफी प्रेम भरे आवाज में बात करेंगे, काफी एकाग्रता से बात करेंगे, या जो भी कार्य वो करने जाते हैं तो उसमें सकारात्मक ऊर्जा उनसे जुड़ जाती है। तो ऐसे कई सारी वैज्ञानिक कारण हैं।
दूसरा इसका महत्व है कि रंगोली जब हम बनाते हैं तो उससे साथ रंग भी जुड़े हुए हैं, तो रंगों का भी अपना एक महत्व है हमारे शास्त्र में। अगर हम श्वेत रंग से बनाते हैं तो जो शांति का प्रतीक है। अगर हम लाल रंग से हमारी रंगोली बनाते हैं तो उससे ऊर्जा मिलती है, यानी सकारात्मक ऊर्जा रहती है हमारे आसपास। नीले रंग का अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो जो ज्ञान को बढ़ोतरी देने वाला रंग है, जो हमारा आत्मिक विकास करने वाला रंग है। अगर हम हरा रंग इस्तेमाल करते हैं तो सकारात्मक ऊर्जा के साथ साथ हम हमारे प्रकृति के साथ जुड़ने लगते हैं। ऐसे कई सारे अलग अलग रंग हमें रंगोली में देखने को मिलते हैं। उससे होता यह है कि हमारी शक्तियां, यानी हम में जो आत्मिक शक्ति है उसको अच्छे से बढ़ोतरी मिलती है। हम विचार करने लगते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कभी-कभी हम रंगोली बनाते हैं तो सबसे पहले हम सोचते हैं महिलाएं कि आज मैं कैसी रंगोली बनाऊं। कभी-कभी हम एक रंगोली बनाते हैं और फिर उसको पोंछ देते हैं, ऐसा लगता है नहीं ये अच्छी नहीं लग रही है, कुछ और बनाते हैं। तो काफी ऐसी महिलाएं कभी-कभी कमल का फूल बनाती है, कभी-कभी मोर बनाएंगी, कभी-कभी वे अच्छे से बिंदुओं की आकृति वाली बनाएंगी, कभी-कभी गोलाकार में बनाते हैं तो कभी-कभी चौरस में बनाते हैं। तो ये सारे आकारों का भी अपना एक महत्व है। ऐसा माना जाता है कि जब हम सप्तदल में अगर कोई रंगोली बनाते हैं तो वे हमारे सप्त ऋषि को अर्पित की हुई रंगोली है। अगर हम कमल का फूल बनाते हैं तो माँ लक्ष्मी की कृपा हम पे बनी रहे, इसीलिए हम कमल के फूल का इस्तेमाल करते हैं। यानी पांच पंखुड़ियों वाला अगर हम कोई रंगोली बनाते हैं तो वो हमारे माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना गया है। अगर हम अष्टदल में कोई रंगोली बनाते हैं तो वो हमारे भगवान विष्णु को, हमारे भगवान सत्यनारायण जी को समर्पित ऐसी ये रंगोली मानी जाती है। तो अलग-अलग प्रकार की जब हम रंगोली बनाते हैं तो उसका भी एक महत्व बताया गया है। जो कला प्रेमी है वो तो बहुत ही सुंदर तरीके से रंगोली बनाते हैं। आजकल के आर्टिस्ट तो अगर आप देखेंगे तो पानी के ऊपर बनाते हैं। जो भी उन्हें पसंद आता है, फिर उन्हें कोई राजा पसंद है या तो फिर कोई उन्हें पक्षी पसंद है या कोई प्राणी प्रेमी है, तो वे बहुत ही सुंदर तरीके से रंगोली में सारे रंग भर के उसकी प्रतिमा, जैसे हमें लगता है कि वे खुद अच्छे से बहुत मेहनत करके वे रंगोली में अपनी जान डाल देते हैं। तो ऐसी ये रंगोलियां ज्यादातर हिंदू धर्म में देखी गई हैं। अलग-अलग त्योहारों पे, उत्सवों पे अगर कोई शुभ कार्य है घर में तो सबसे पहले रंगोली बनाई जाती है। पहले के जमाने में अगर रंगोली बनानी है तो हम अच्छे से गोबर का लेपन करते थे, पूरी जगह शुद्ध करके फिर अच्छे से हम उसके ऊपर रंगोली बनाते थे। आज भी कई लोग अपने घर में, जिनके घर तुलसी वृंदावन है, उसके आसपास अगर आप देखेंगे तो सुबह प्रातःकाल में उठ के स्नान करके अच्छे से महिलाएं रंगोली बनाते हुए देखने को मिलते हैं। गांव की तरफ तो अभी भी लोग रंगोली का महत्व जानते हैं, शहरों में काफी कम हो गया है। अगर कोई उत्सव है तो ही हम रंगोली बनाते हैं, लेकिन अगर आपके पास समय है आप एक गृहिणी हैं, घर की महिलाएं हैं, तो अच्छे से सुबह के समय एक छोटा स्वस्तिक तो हम बना ही सकते हैं घर के बाहर। तो स्वस्तिक का भी अपना एक महत्व है कि अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा घर में आए तो स्वस्तिक देख के वो रुक जाती है। चौखट पे रंगोली बनाने का जो महत्व है, ताकि बाहर से जहां से भी हम घूम के आते हैं तो कुछ चीजें हमारे साथ जुड़ जाती हैं, फिर वो नकारात्मक ऊर्जा हो या फिर किसी की सोच हो, तो नकारात्मक सोच या फिर जो भी एनर्जी है वो घर के बाहर ही रुक जाए, घर के अंदर नहीं आए, इसीलिए हम रंगोली बनाते हैं। तो आप भी अपने घर के बाहर जरूर रंगोली बनाइएगा। आजकल तो लोग फ्लैट्स में रहते हैं तो थोड़ी सी जगह तो होती ही है जहाँ पे हम डोरमेट रखते हैं, उससे अच्छा है कि उसके पास ही कहीं अच्छे से भगवान का नाम लेके अच्छे से रंगोली छोटी छोटी क्यों ना हो, लेकिन हम ज़रूर बनाएं। अपने बच्चों को, खासकर जो छोटी बच्चियां हैं, वो भी काफ़ी इंटरेस्ट लेती है ये सारी चीज़ों में, तो उन्हें भी अच्छे से रंगोली सिखाइए, उन्हें भी ये महत्व बताइए कि हमारे घर में हम रंगोली क्यों बनाते हैं। ये संस्कार ही है जो हमारी संस्कृति को आगे ले जाने वाला है और वो हमारे साथ जुड़े रहने वाले हैं। बच्चे अगर ये चीज़ जानेंगे तो वो भी अच्छे से आगे फॉलो कर सकेंगे। तो हमारे हिंदू धर्म में रंगोली का महत्व जितना मुझे पता था मैंने आपको बताया है। मैं ये सोचती हूँ कि आपको काफ़ी अच्छी जानकारी मैंने ये वीडियो में दी होगी। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए। अगले वीडियो में बहुत सुंदर विषय के साथ हम मिलने वाले हैं। धन्यवाद।